Hi friends, Value Investment की इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। Mahanagar Gas Ltd बोले तो MGL, भारतीय नेचुरल गैस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी। आज इस कंपनी के स्टॉक की हम लोग रिव्यू करते हैं। तो पहले quarter on quarter stand alone figures की रिव्यू करते हैं। सेल्स रेवेन्यू लास्ट क्वार्टर से 57 करोड़ से बढ़ गया और लास्ट ईयर क्वार्टर से 31 करोड़ से बढ़ गया। वहाँ अदर इनकम लास्ट क्वार्टर से 3 करोड़ से घट गया और लास्ट ईयर क्वार्टर से 10 करोड़ से घट गया। कंपनी के एक्सपेंसेस लास्ट क्वार्टर से 57 करोड़ से बढ़ गए और लास्ट ईयर क्वार्टर से 41 करोड़ से घटते हुए दिख रहे हैं। इंटरेस्ट ऑन लोन एकदम ना के बराबर दिख रहा है, मतलब कंपनी डेट फ्री दिख रही है। फिक्स असेट्स के डिप्रिसिएशन ऑन एन एवरेज नजर आ रहा है। कंपनी की रिजर्व्स लास्ट ईयर से 280 करोड़ से बढ़ गई है। कंपनी के इन्वेस्टमेंट कंपनी ने लास्ट ईयर से 96 करोड़ से घटाए हैं। Profit before tax last quarter से 5 करोड़ से घटा और लास्ट ईयर क्वार्टर से 62 करोड़ से बढ़ गया। नेट प्रॉफिट लास्ट क्वार्टर से 4 करोड़ से घटा और लास्ट ईयर क्वार्टर से 46 करोड़ से बढ़ गया। यहाँ पे जून 20 क्वार्टर का नेट प्रॉफिट अपने को एकदम कम दिख रहा है, क्योंकि वो टाइम पे जो कोविड की फर्स्ट वेव आई थी वहाँ पे करीबन 3 महीना स्ट्रिक्ट लॉकडाउन था, उसके लिए ये बहुत बड़ा इम्पैक्ट ये नेट प्रॉफिट पे नज़र आ रहा है। अब एनुअल स्टैंड अलोन रिपोर्ट की रिव्यू करते हैं। सेल्स रेवेन्यू लास्ट ईयर के मुकाबले 927 करोड़ से घटा, वहाँ अदर इनकम भी 18 करोड़ से घट गया, तो टोटल इनकम 945 करोड़ से घटता हुआ दिख रहा है। मैनेजमेंट ने एक्सपेंसेस लास्ट ईयर के मुकाबले 807 करोड़ से घटाए हैं, तो जहाँ पे टोटल इनकम घटा तो उसकी डिस्क्रिपेंसी मैनेजमेंट ने एक्सपेंसेस घटा के एडजस्ट करने की एक अच्छी कोशिश की है।
Interest on loan 7 crore पे किया है, तो कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री नज़र आ रही है। कंपनी के डेप्रिसिएशन ऑन एन एवरेज दिख रहा है। Profit before tax last year के मुकाबले 150 करोड़ से घटता हुआ दिख रहा है। टैक्स पेमेंट लास्ट ईयर के मुकाबले 24 करोड़ से ज़्यादा पे किए हैं, तो नेट प्रॉफिट लास्ट ईयर के मुकाबले 174 करोड़ से घटता हुआ दिख रहा है। अब Share Holding Pattern देखें तो प्रमोटर्स 33% होल्डिंग रखते हैं, वहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर 31%, डोमेस्टिक इन्वेस्टर 17% और गवर्नमेंट 10% की होल्डिंग बनाए हुए है। रिटेल पब्लिक के पास सिर्फ 9% की ही होल्डिंग है, तो करीबन 91% होल्डिंग्स स्ट्रॉन्ग हाथों में नजर आ रही है। अब शॉर्ट टर्म के लिए इसकी चार्ट एनालिसिस करते हैं। मार्च में इसने 1260 का हाई दिया और वहां से नीचे आके 1055 पे सपोर्ट ले लिया। वहां से फिर से एक अच्छी स्ट्रॉन्ग अप मूव देके 1280 का हाई दिया और वहां से अब करेक्शन होके 1125 पे सपोर्ट लेके अपसाइड जाने की कोशिश कर रहा है। तो अपसाइड में इसको 1200 का पहला टारगेट और 1280 का दूसरा टारगेट क्लियर नजर आ रहा है। अगर किसी कारणवश मार्केट करेक्ट होता है तो नीचे के साइड में इसको 1055 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी नजर आ रहा है। तो करंट लेवल पे 1080 का स्टॉप लॉस लगा के एक बेस्ट एंट्री अब इसमें बन रही है। अब Long Term Investment के लिए एक्सपर्ट की रिव्यू देखते हैं। टिकर टेप पे 26 एक्सपर्ट्स इसमें एनालाइज कर रहे हैं, उसमें के 77% एक्सपर्ट करंट लेवल पे इसको बाय करने की राय दे रहे हैं। अगले एक साल के लिए हायर साइड पे 52% और मीडियन पे 17% अपसाइड प्राइस फोरकास्ट कर रहे हैं। अगर मार्केट गिरता है तो नीचे के साइड में भी 32% डाउन साइड की फोरकास्ट कर रहा है। तो keep close watch on this stock and take your smart decisions. Thanks for watching this video. अगर अच्छा लगा हो तो बेल आइकॉन प्रेस करके सब्सक्राइब करने को ना भूलें। Thank you.